नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। बिहार की पांच सीटें जो राज्यसभा के लिए है और ऐसे में उस पर चुनाव होना है, अगले महीने में चुनाव होना है, लेकिन जब तक किसी भी दल के द्वारा नामों की घोषणा नहीं की जाती है, सियासत लगातार जारी है। लेकिन सबसे ज्यादा उहापोह है JDU में। JDU में वर्तमान में केंद्रीय मंत्री RCP SINGH के नाम पर संशय बना हुआ है। ये कहा जा रहा है कि RCP SINGH का इस बार टिकट कट सकता है, लेकिन अगर RCP SINGH का टिकट कटा तो फिर मिलेगा किसे? लेकिन खबर यह भी है कि अगर RCP SINGH को JDU ने इस बार किनारा कर दिया तो फिर JDU में एक बड़ी टूट हो सकती है। इस नामों को लेकर के JDU में कई बार कई तस्वीरें देखने को मिली हैं। पिछले दिनों DELHI में RCP SINGH से जब पूछा गया तब उन्होंने किनारा कर दिया, पत्रकारों पर भड़कते नजर आए, यानी कि गुस्सा उनके अंदर है। दूसरी तरफ जब इस मामले को लेकर के JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह से पूछा जाता है तब वो कहते हैं कि बड़े सरकार पूरा फैसला लेंगे। अब बड़े सरकार कौन, यानी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। जब इस पूरे मामले को लेकर के पिछले तीन से चार दिनों से जब जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पत्रकारों से मुलाकात हुई, जब सामना हुआ, पत्रकारों ने हर बार एक सवाल पूछ दिया। सवाल था कि क्या JDU RCP SINGH को राज्यसभा भेज रही है? मुख्यमंत्री इन जवाब को टालते नजर आते हैं, वो बार-बार ये कहते हैं वक्त आएगा बता दिया जाएगा। लेकिन इन सबके बीच में एक और सवाल उठ गए थे। वो सवाल था कि बहत्तर घंटों में बिहार की राजनीति में बहुत बड़ा खेल होने वाला है। ये बहुत बड़ा खेल आखिर क्या होगा, इसको लेकर के यह भी कहा जा रहा था कि बहत्तर घंटे के इस अल्टीमेटम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने सभी विधायकों को कहा था कि बिहार से बाहर नहीं जाना है। दूसरी तरफ RCP SINGH भी लगभग तीन से चार दिनों से पटना में बैठे हुए थे। खबर यह आ रही है कि वो अपने से संबंध रखने वाले या JDU में जितने भी विधायक हैं जो उनके संपर्क के हैं उन सभी से मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन अब तक RCP SINGH से कोई बड़े नेताओं ने मुलाकात नहीं की। पिछले दिनों JDU की जो बैठक हुई थी, उम्मीद के मुताबिक RCP SINGH और ललन सिंह को साथ में आना था, उस बैठक में शामिल होने वाले थे दोनों नेता, लेकिन RCP SINGH नहीं पहुंचे। अब तस्वीरें यह है कि RCP SINGH इंतजार के बाद शायद वो DELHI निकल चुके हैं। ये तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें राजधानी पटना की है। महज कुछ देर पहले RCP SINGH DELHI के लिए रवाना हो चुके हैं। पत्रकारों ने उनसे एक बार फिर से स्थितियों को जानने की कोशिश की तो RCP SINGH ने कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ अभिवादन किया और निकलते बने। तो सवाल यह है कि क्या सच में RCP SINGH के नाम पर अब भी संशय बना हुआ है? क्या JDU RCP SINGH को DELHI नहीं भेज रही है? इन सारे सवालों के बीच में एक और सवाल अब आ गया है सामने। सवाल यह है कि RCP SINGH अब अपने नाम को लेकर अस्वस्थ हो चुके हैं। अगर JDU RCP SINGH को DELHI नहीं भेजती है तब भी RCP SINGH राज्यसभा पहुंच जाएंगे। लेकिन क्यों और कैसे? राज्यसभा पहुंचने के पीछे कई कारण बताए जा रहे हैं। एक तरफ सवाल यह है कि RCP SINGH राज्यसभा कैसे पहुंचेंगे, तो ये बातें सामने आ रही है कि अगर JDU ने RCP SINGH को राज्यसभा नहीं भेजा तो बीजेपी भेज सकती है। दूसरी तरफ सवाल यह भी है कि आखिर में बीजेपी क्यों RCP SINGH को DELHI भेजेगी। इसके पीछे यह कारण बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर बिहार में दबाव बनाने के लिए बीजेपी कई रणनीतियों को अपना रही है और RCP SINGH उसके लिए एक बड़ा मोहरा सामने आ रहे हैं। RCP SINGH का प्यार आज नहीं बल्कि बीजेपी से बहुत पहले से झलकता आया है, ये भी हम आपको दिखाते हैं। देखिए, इसके कई कारण रहे हैं और ये क्यों कहा जा रहा है कि RCP SINGH बीजेपी के संपर्क में रहे हैं या मुख्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी काफी जो प्यार मोहब्बत है वो बढ़ता जा रहा है। इसको लेकर के हमने देखा RCP SINGH पिछले कुछ महीनों से देखिएगा तो बीजेपी के प्रति उनका प्यार दिख रहा है। इसको हम प्रमाणित तो नहीं करते हैं, लेकिन ट्विटर के उनके कुछ एक्टिविटीज को हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले एक देखिए, प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीरें RCP SINGH ने लगाई है। बाकी JDU के किसी भी नेता को अगर देखिएगा तो उनके ट्विटर पर पोस्ट जो है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हैं या JDU के अपने जो कार्य हैं उसको लेकर के हैं। लेकिन RCP SINGH ने बजाबते ट्विटर में प्रधानमंत्री मोदी का प्यार दिखाया है और उन्होंने आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम को लेकर के जो प्रधानमंत्री मोदी का पोस्टर है वो चस्पा किया है। उसके बाद अब देखिएगा, इसमें पिछले कुछ दिनों की तस्वीरें देखिए, लगातार RCP SINGH जो हैं वो प्रधानमंत्री मोदी की हर उस खबरों को लगातार ट्वीट करते रहते हैं, रीट्वीट करते रहते हैं, जो कि उनके बड़े कार्य होते हैं। अभी प्रधानमंत्री मोदी विदेश में हैं, उनके कार्यक्रम इसके अलावा लगातार देखिएगा तो RCP SINGH के ट्विटर पर प्रधानमंत्री मोदी की सारी खबरें रीट्वीट की गई हैं, जो कि बाकी बीजेपी के अन्य नेता करते रहे हैं। एक से एक जो खबरें हैं प्रधानमंत्री मोदी से जुड़ी हुई, उनके जो भी फैसले होते हैं, जो भी उनके बयान होते हैं, RCP SINGH अपने ट्विटर पर पोस्ट करते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं एक तरीके से RCP SINGH ने बीजेपी से अपने संबंध बेहतर करने की तस्वीरें दिखाई हैं। दूसरी तरफ वो अब तक बोलते नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन RCP SINGH और ललन सिंह के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, ये भी जग जाहिर है। तो सवाल यह है कि क्या RCP SINGH को JDU इस बार किनारा कर रही है, और अगर RCP SINGH को JDU किनारा कर रही है तो क्या बीजेपी RCP SINGH को मौका देने जा रही है? ये सवाल है, ये गुत्थी है और ये सुलझेगा, लेकिन इसके लिए फिलहाल इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ वक्त खत्म हो चला है, इसलिए आप देख रहे हैं, अगर फेसबुक पर हमें देख रहे हैं तो अपने अब तक हमारे फेसबुक को Like नहीं किया है तो Like करें। अगर आपने हमारे यूट्यूब पेज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाएं। नमस्कार।